Hello and welcome to railway carnival by Testbook. तो यहाँ पर जो है हम अलग अलग जो आपके गुरु हैं, जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनसे बात कर रहे हैं और इस सेशन में जो है हमारे साथ जुड़े हैं Umang Study से सनोज सर। सनोज सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है Railway Carnival में।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, और पूरे testbook टीम का, पूरे Umang Study परिवार की तरफ से आप लोग को धन्यवाद देना चाहेंगे कि कितना अच्छा आप लोगों ने कार्निवाल आयोजित किया, और आयोजित ही नहीं किया बल्कि सक्सेसफुल आयोजन किया, क्योंकि आयोजन बहुत सारे होते हैं, उसमें सक्सेसफुल बहुत कम होते हैं।
जी।
तो बहुत अच्छा लगा इस कार्निवाल में आकर के।
सर, ये आप जैसे गुरुओं और स्टूडेंट्स की वजह से ही मुमकिन हो पाया कि हम एक सफलतापूर्वक इस कार्निवल का आयोजन कर पाए हैं। तो सर, शुरुआत करते हैं रेलवे से ही। रेलवे में जो है वैकेंसीज आना शुरू हुई हैं, तो माहौल कैसा है? मैं माहौल की बात ये कर रहा हूँ, पाँच साल बाद वैकेंसी आने की खुशी ज़्यादा है या फिर कम वैकेंसी आने के लिए थोड़ी सी निराशा भी है स्टूडेंट के बीच में? कैसा माहौल है? क्योंकि आप तो बहुत सारे स्टूडेंट से जुड़े हुए हैं।
आ, जी, बीच का कह सकते हैं, खुशी भी है, नो डाउट स्टूडेंट्स के बीच में खुशी है, लेकिन स्टूडेंट्स खुल के खुश नहीं हो पा रहे हैं। खुल के खुश इसलिए नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि कई बार होता है कि आप जीवन में इतने ज़्यादा मिस्टेक्स कर देते हैं, जैसे कि आपने वो भेड़िया वाला कहानी सुना होगा कि भेड़िया आया, भेड़िया आया, भेड़िया आया, जब सच में भेड़िया आया तो कोई गया ही नहीं।
जी। कोई गया ही नहीं।
तो रेलवे ने इतने ज़्यादा मिस्टेक्स कर चुके हैं ना, चूँकि तो कैलेंडर पे भी स्टूडेंट्स को विश्वास नहीं हो रहा है।
हम्म।
लेकिन कहते हैं कि उम्मीद की किरण कहीं ना कहीं से जगती है, तो स्टूडेंट के लिए एक उम्मीद की किरण जगी है कैलेंडर के माध्यम से, उस बात की स्टूडेंट्स में खुशी है। और पहली बार जब कोई भी परिवर्तन होता है ना तो वो तकलीफ देता है आपको। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आपको पहली बार डॉक्टर जब इंजेक्शन देता है ना तो तकलीफ होता है, लेकिन आपको पता होता है कि उस बीमारी को ठीक होने के लिए इंजेक्शन लेना आपका ज़रूरी है। तो ये बदलाव चूँकि पहली बार आया है इसलिए स्टूडेंट्स को अभी तकलीफ लग रहा है कि वैकेंसी कम है, लेकिन ये वैकेंसी यदि अगर हर साल इतना ही संख्या में या उन्नीस बीस थोड़ा आती है हर साल, तो मुझे लगता है ये तकलीफ भी स्टूडेंट्स की धीरे धीरे दूर हो जाएगी।
परिवर्तन को जो है इतनी आसानी से स्टूडेंट जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं।
जी जी जी।
सर, जैसे आपने बोला कि रेलवे जो है वो, रेलवे बोर्ड जो है वो कुछ गलतियाँ करता है, और ये चीज़ जो है मैं खुद पिछले चार साल से जब से मैं इस विभाग में हूँ तब से देख रहा हूँ। एनटीपीसी के टाइम पर भी स्टूडेंट्स को जो है सड़कों पर आना पड़ा था, कट ऑफ हाई गई थी, फिर रिजल्ट जो है दोबारा से डिक्लेयर करना पड़ा था। ग्रुप डी में सी बी टी टू को लॉन्च कर दिया गया था, उसके लिए तो बहुत से स्टेट, बिहार का एग्जाम्पल है तो पटना में जो है लोगों को पटरियों पर आना पड़ा था, फिर सी बी टी टू वापस लिया गया। ई एल पी का नोटिफिकेशन आया, तय चीज़ थी कि दो हज़ार अठारह के बाद नोटिफिकेशन आ रहा था, एज में रिलैक्सेशन जो है नहीं किया गया, स्टूडेंट जब सड़कों पर आए उसके बाद एज रिलैक्सेशन। तो सर, ये सारी जो चीज़ें हैं इसके पीछे क्या वजह है, कहाँ पर कमी हो रही है? इतना बड़ा बोर्ड है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है अगर कोई केंद्र सरकार में देता है तो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है, फिर भी इतने सालों में जो है कोई भी बदलाव नहीं है। स्टूडेंट जब तक आवाज़ नहीं उठाएंगे तब तक मांग जो है पूरी नहीं होती है।
देखिए, इसका सबसे बड़ा जो कारण है, ये बात हम लोग रेलवे तक भी पहुंचाए हैं, वो है कम्युनिकेशन गैप। एक्चुअली होता क्या है ना कि जब जब रेलवे प्रॉब्लम में फंसती है तब तब ही केवल वो स्टूडेंट से बात करती है, उससे पहले वो स्टूडेंट से बात करना ज़रूरी नहीं समझती है। बेसिकली स्टूडेंट्स को रेलवे को विवश करना पड़ता है उनसे बात करने के लिए। उसके बाद वो हाथ जोड़ के स्टूडेंट के सामने खड़े होते हैं कि आपका आदेश सर आंखों पर, और स्टूडेंट की हर एक बात सुना जाता है। तो यही हम लोग रेलवे को सजेस्ट किए थे कि आप अपने और स्टूडेंट्स के बीच में कम्युनिकेशन का मीडियम स्थापित करिए और स्टूडेंट्स की बातों को सुनिए कि वो चाहते क्या है, क्योंकि रेलवे को ये बात समझना पड़ेगा कि रेलवे के जो स्टूडेंट्स हैं वो भले अभी स्टूडेंट है, रेलवे के एस्पायरेंट है, लेकिन कल को वो रेलवे कर्मचारी बनने वाले हैं, तो उन्हीं से रेलवे चल रहा है। कहते हैं कि हमारा जो शरीर है, आत्मा के बिना यह शरीर अधूरा है और शरीर के बिना यह आत्मा अधूरा है, दोनों एक दूसरे का पूरक है। तो ठीक उसी प्रकार से रेलवे के जो एस्पायरेंट्स हैं, रेलवे के लिए वो इक्वली इंपॉर्टेंट है। ये बात रेलवे को समझनी पड़ेगी। रेलवे ये बात नहीं समझती है। रेलवे चीज़ों को टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेती है। रेलवे को लगता है कि हम तो दस हज़ार में वैकेंसी निकालते हैं तो करोड़ों करोड़ एप्लीकेंट्स होते हैं, इसका नहीं सुनेंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, मेरे पास एप्लीकेंट्स की तो कमी नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं इस मोड को रेलवे को चेंज करना पड़ेगा, स्टूडेंट्स की बातों को समझना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा और उसमें से जो भी मास की डिमांड है उसको आपको फुलफिल करना पड़ेगा। मैं ये नहीं कहता हूँ हर एक स्टूडेंट की डिमांड को आप सुनिए, फुलफिल करिए, दैट्स प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल. जो पॉसिबल है, जो आप बाद में करते हैं, जो आंदोलन होने के बाद में करते हैं, वो पॉसिबल था तभी तो आपने किया। जो चीज़ पॉसिबल नहीं था वो आपने किया नहीं किया। पाँच हज़ार छः सौ छियानवे ये digit five six nine six हर एक स्टूडेंट की जुबान पे है और शायद वो कभी ना भूलेगा। इसको आपने फाइव सिक्स नाइन सेवन तक नहीं किया, मतलब जो चीज़ें पॉसिबल नहीं थी वो आपने नहीं किया, लेकिन जो पॉसिबल थी वो आपने स्ट्राइक के बाद क्यों किया?
सर, जैसे आपने शुरू में पहले सवाल के जवाब में ही बोला कि रेलवे ने कहीं ना कहीं जो एग्जाम कैलेंडर है उसको लाके स्टूडेंट में थोड़ा विश्वास पैदा करने की कोशिश करी है और परिवर्तन को स्वीकार करने में समय भी लगता है। लेकिन सर अभी भी स्टूडेंट जो है एग्ज़ाम कैलेंडर आए, जनवरी में एग्ज़ाम कैलेंडर आ गया था, वक्त भी दिया है, एक सवा डेढ़ महीना हो चुका है, लेकिन स्टूडेंट अभी भी जो है वो विश्वास नहीं कर पा रहे हैं रेलवे के पुराने इतिहास को देखते हुए। और उसमें एक चीज़ का एग्जाम्पल जो मैं पहले भी आपसे जिक्र कर चुका हूँ कि आरपीएफ जो है वो रेलवे का ही पार्ट है, और अब तो ये भी कहा गया कि जो रिटन एग्जाम है वो आरआरबी ही कंडक्ट कराएगा, तो आरपीएफ को जगह क्यों नहीं दी गई कैलेंडर में?
हाँ बिल्कुल, ये सवाल पूछा जाना चाहिए और ये बिल्कुल जेन्युइन सवाल है कि भैया आपने कुछ दिन के बाद तो बताया कि भैया आरपीएफ की वैकेंसी आप देंगे, तो आपने कैलेंडर में ये चीज़ मेंशन क्यों नहीं की? तो आपके ऊपर जो शक है वो स्टूडेंट का शक लाजमी है। और आपने ये भी नहीं बताया कि आरपीएफ का जो वो आपने जो मेंशन किया है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में, हालांकि देखने वाली बात होगी कि आरआरबी के वेबसाइट पर जो वो नोटिस आती है तो क्या कहीं कैलेंडर का मेंशन किया जाता है कि नहीं किया जाता, क्योंकि इस बार जो भी वैकेंसीज आई वैकेंसीज की जो शॉर्ट नोटिस आई आरआरबी के वेबसाइट पे, चाहे वो एलपी का हो चाहे वो टेक्नीशियन का हो, उसमें बता दिया गया कि नेक्स्ट वैकेंसी कब आएगी। तो जो वेबसाइट पे आरपीएफ की शॉर्ट नोटिस आएगी उसमें बताया जाता है कि आरपीएफ की वैकेंसी नेक्स्ट ईयर 2025 में इस महीने में आएगी, तब तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के विश्वास को एक कदम और भी रेलवे जीत पाएगी। लेकिन ये शक की बुनियाद स्टूडेंट्स की जायज़ है और जेन्युइन है कि भैया आपने जो कैलेंडर जारी किया उसमें आरपीएफ को मेंशन क्यों नहीं किया, उसमें भी तब आपने मेंशन नहीं किया जबकि आप जारी करने वाले थे आरपीएफ की वैकेंसी, कुछ ही दिनों के बाद आपने जारी किया, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा गैप है।
ये तब
तो मुझे लगता है कि इस छोटी सी चीज़ को रेलवे को एड्रेस करके कैलेंडर में प्रॉपर आरपीएफ की जो नोटिस जारी हो इसको मर्ज किया जाए कैलेंडर में, और एक कैलेंडर में आरपीएफ को भी इंक्लूड किया जाए, क्योंकि RPF is a part of railway, railway से थोड़ा सा भी डिफरेंट नहीं है। एक होती है सब्सिडरी बॉडीज होती है, जैसे कि डीएफसीसीआईएल है, dedicated freight corridor corporation of India limited, तो उसको रेलवे मतलब दो अलग अलग संस्थाएं हो जाती है वो, तो वहाँ पे हम लोगों की मांग नहीं है कि D F C C I L की भी एलपी की वैकेंसी आती है। हम लोग ऐसा तो नहीं बोल रहे कि D F C C I L को भी कैलेंडर में मर्ज करिए, बिल्कुल नहीं बोल रहे, लेकिन आरपीएफ इसे प्योर गवर्नमेंट बॉडी, रेलवे की ही बॉडी है, तो इसको बिल्कुल मेंशन रेलवे को करना चाहिए।
क्योंकि वो अलग है, थोड़ा सा अलग बात करते हैं। नोटिफिकेशन तो आ गई, वैकेंसी जो है आ गई है। आप खुद जो है काफ़ी समय से स्टूडेंट से जुड़े हुए हैं, रेलवे के सारे एग्ज़ाम्स जो हैं वो आप देखते हैं, उन पर नज़र रखते हैं, testbook के साथ भी लाखों अच्छी तैयारी कर रहे हैं। साल दर साल और अभी की जो स्थिति है, जब एग्ज़ाम कैलेंडर आ गया है, वैकेंसी कम है, स्टूडेंट जो है बॉर्डर लाइन पर है एज लिमिट को लेके, रणनीति में क्या परिवर्तन आया है, क्या रणनीति है, कैसे तैयारी कर रहे हैं बच्चे?
आ, बिल्कुल देखिए, कहते हैं कि समय के अकॉर्डिंग आप चेंज नहीं होते हैं ना, तो आप पीछे रह जाते हैं। इसका बेस्ट एग्जांपल लोग नोकिया का देते हैं, जो कि है भी। तो नो डाउट रेलवे के जो स्टूडेंट्स होंगे वो पहले से एक स्ट्रैटेजी के साथ चल रहे होंगे। ये लगभग सबको श्योर था कि चौबीस में वैकेंसी आएगी और आई भी। हाँ, ये बिल्कुल अनबिलीवेबल था कि इतनी कम नंबर ऑफ वैकेंसीज आएगी। तो कम नंबर ऑफ वैकेंसी आने से कंपटीशन हाई होगा, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। और कट ऑफ कितना जाएगा ये भी किसी को कुछ नहीं पता है, क्योंकि इस बार जो भी कट ऑफ का प्रोडिक्शन होगा ये एक तरह से तुक्का ही होगा, क्योंकि कट ऑफ का जो भी प्रोडिक्शन होता है वो पास्ट के बेसिस पे होता है और इसका कोई पास्ट नहीं है। अब इसको पिछले बार से मैच करने का कोशिश करेंगे तो कुछ मैच नहीं होगा, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज में आसमान जमीन का अंतर है, नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स में आसमान जमीन का अंतर है।
कुछ मैच नहीं होगा।
पिछले बार एलपी और टेक्नीशियन की वैकेंसी एक साथ आई थी, इस बार एलपी और टेक्नीशियन की वैकेंसी मतलब कि अलग अलग आई है, तो कहाँ से इसको आप वो करेंगे। तो मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स को अपना बेस्ट देना चाहिए, जो आपकी मैक्सिमम कैपेसिटी है, मैक्सिमम कैपेसिटी, उससे भी आपको एक परसेंट ज़्यादा का कोशिश करना चाहिए, एक परसेंट कम का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। और बाहर जहाँ तक स्ट्रेटजी की है तो सब्जेक्ट वाइज स्टूडेंट को एक स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। जून का आपका एग्ज़ाम डेट है तो एक जून को आप डेडलाइन मानिए। जो भी आपके पास समय बचा हुआ है, जो बीत गया है उसके पीछे आप सोचते रहेंगे तो आप आज का भी समय बर्बाद करेंगे। जो गया उसको जाने दीजिए, जो समय आपके पास बचा हुआ है इसमें आप कैसे पूरे सिलेबस को कवर करेंगे। पूरा सिलेबस नहीं भी कर पा रहे हैं तो जितना आप कर पा रहे हैं उसका मैक्सिमम डिलीवरी आप कर पाए, ये इंपॉर्टेंट होता है। कोई स्टूडेंट क्या करता है कि पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस करके जाता है और उसमें फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी के साथ फिफ्टी क्वेश्चन करके आया। कोई स्टूडेंट देखा कि भैया आप मेरे पास टाइम कम है तो फिफ्टी परसेंट हंड्रेड परसेंट करने जाएंगे तो पता चला कि कुछ हो नहीं कर पाएंगे। एक काम करते हैं, बीस परसेंट को गोली मारते हैं, इग्नोर करते हैं, हम एट्टी परसेंट ही करेंगे, तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी तो कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। उसने क्या किया, चूंकि बीस परसेंट उसने सिलेबस को कम किया तो उसके पास थोड़ा टाइम मिला, तो टाइम दिया तो थोड़ा बहुत डीप स्टडी कर पाया, तो एटी परसेंट में वो सेवेंटी परसेंट एक्यूरेसी करके आया। तो आप विश्वास मानिए, जिसने हंड्रेड परसेंट किया और फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी किया उससे ज़्यादा अच्छा है जिसने एट्टी परसेंट ही किया और उसमें सेवेंटी परसेंट एक्यूरेसी करके आया। क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ स्टूडेंट्स को समझना होगा कि जितने भी Aspirants इस एग्ज़ाम को देने वाले हैं वो किसी न किसी एग्ज़ाम को, मतलब कि बोर्ड लेवल के एग्ज़ाम को दे करके यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म को भरे होंगे, तभी वो एलिजिबल होंगे। आइदर वो टेंथ दिए होंगे, ट्वेल्थ दिए होंगे, ग्रेजुएशन दिए होंगे, आईटीआई दिए होंगे। तो ये चीज़ समझना पड़ेगा कि बोर्ड्स के जो एग्ज़ाम होते हैं और कंपटीशन का जो एग्ज़ाम होता है, इसमें एक बेसिक डिफरेंस क्या होता है। बेसिक डिफरेंस जो होता है वो ये होता है कि मानते हैं क्लास टेंथ में हम लोग दोनों अपीयर हुए, आप 61 परसेंट लाए, हम भी 61 परसेंट लाए, आप भी फर्स्ट डिवीजन, हम भी फर्स्ट डिवीजन। यहाँ वैसा नहीं होता है। यहाँ पे दो सीट है, आप इधर 99 परसेंट ला रहे हैं, हमको 99.1 परसेंट लाना होगा, तब वही एक सीट आपका वाला छीन करके हम ले पाएंगे। आप 61 परसेंट ही लाए, हम 62 लाए, तो 62 में ही मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन मुझे पता नहीं है ना कि आपकी कैपेसिटी क्या है, आप कितना तक ला सकते हैं, तो मुझे तो 100 परसेंट की तैयारी करके चलनी होगी ना। तो मुझे लगता है कि इस रणनीति के साथ स्टूडेंट्स चले, जो भी उनके पास समय बचा हुआ है उसमें जितना वो कर सकते हैं उसका एक डिटेल प्लान बनाए। क्योंकि मैं आज के सेशन में भी स्टूडेंट्स को कहा था कि थोड़ा थोड़ा करके हाथी को भी खाया जा सकता है। तो उस सिलेबस को जब बाइफर्केट करेंगे सब्जेक्ट वाइज में टाइम्स के अकॉर्डिंग कि मुझे इस वीक तक ये कंप्लीट कर लेना है, इस महीने तक ये कंप्लीट कर लेना है, तो आप देखेंगे धीरे धीरे करके आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा और उसमें आपका एक्यूरेसी भी ठीक ठाक मेंटेन हो जाएगी।
जी सर, आपने कंपटीशन की बात करी है, एग्ज़ाम कैलेंडर जो है वो रिलीज़ हो चुका है, तो हर साल जो है हम मान के चल रहे हैं कि हर साल वैकेंसी अब रेलवे निकालेगा, तो कहीं ना कहीं कुछ समय बाद जो एग्ज़ाम कैलेंडर है इसके आने से कंपटीशन में कमी देखने को मिलेगी।
हाँ बिल्कुल देखने को मिलेगी और इसका बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा स्टूडेंट्स के ऊपर। मैं अच्छा इम्पैक्ट इसलिए बोल रहा हूँ, हालांकि ये थोड़ा सा स्टूडेंट्स के लिए निगेटिव भी हो सकता है। सबसे बड़ी जो चीज़ होती थी अभी के टाइम में स्टूडेंट्स को कि वो गिव अप नहीं कर पाते थे, उनको पता नहीं होता था अपना कैपेसिटी के बारे में कि मैं इस एग्जाम के लायक हूँ भी या नहीं हूँ। लेकिन कोई स्टूडेंट एक अटैम्प्ट, दो अटैम्प्ट, तीन अटैम्प्ट लगातार देगा ना, तो एटलीस्ट उससे सिलेक्शन अगर नहीं हो पा रहा उसका, तो वो गिव अप कर पाएगा, वो जीवन में कुछ और कर पाएगा। ये ऑप्शन तो एक खुलेगा ही खुलेगा। और जो कैलिबर स्टूडेंट होगा, मान लीजिए इस बार वो एक नंबर से रह गया, अगले बार उस एक नंबर को और पाने की कोशिश करेगा, मान लीजिए किसी और कारण से उसमें भी रह गया, तो वो बॉर्डर पर रहेगा, तो तीसरा अटेम्प्ट, चौथा अटेम्प्ट, पांचवा अटेम्प्ट कहीं ना कहीं जाते जाते वो सिलेक्शन नहीं लेगा। और जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा तो गिव अप करने वाले स्टूडेंट्स की संख्या भी कम होगी और रेगुलर वैकेंसी आएगी तो जो आ, मास उठ करके आता था एक ही बार, अठारह में जो वैकेंसी आई थी, अरे अरे रेलवे आया, रेलवे आया, रेलवे आया, कोई भी झाड़ू भी लगा रहा है तो भर दो रेलवे, मैट्रिक पास तो हर कोई है, तो वो चीज़ धीरे धीरे खत्म होगा। इसका बेस्ट एग्जाम्पल देता हूँ, अभी हम लोग नोएडा में एक होटल में रुके हुए हैं, तो हमारा हमारे हमारे पंखे में कुछ प्रॉब्लम हुआ था, तो उसको बनाने के लिए आए थे कोई, तो मैं थोड़ा सा बातें करना पसंद करता हूँ, तो मैंने उनसे बात करी तो वो आईटीआई किए हुए थे, वो रेलवे का प्रिपरेशन पहले कर चुका है। मैंने उनसे पूछा कि इस बार आप फॉर्म क्यों नहीं भर रहे? बोला कहाँ होगा भैया, छः हज़ार वैकेंसी है, बीस लाख फॉर्म भराया है। तो उसको पता है कि वो कंपटीशन में नहीं है, यदि अगर यही वैकेंसी बहुत ज़्यादा होती, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, एक लाख, तो वो भर देता कि क्या पता चलो तुक्का लग जाएगा। तो अब ये अननेसेसरी भीड़ कम होंगी तो कंपटीशन भी कम होगा, ये रेगुलर वैकेंसी आती है तो।
एक और सवाल जो मैं बहुत समय से पूछने की कोशिश कर रहा था, आ, सर एक चीज़ जो है रेलवे में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं होनी चाहिए होती है, और उन्हीं में एक जो है रेलवे का 2019 के जो ग्रुप डी का नोटिफिकेशन था उसका अधूरा ख्वाब जो रेलवे का रह गया था सीबीटी टू का, तो बच्चों में ये डर है कहीं इस बार उस ख्वाब को पूरा ना करना है, सीबीटी टू लॉन्च कर सकते हैं क्या सर इस बार?
आ, मुझे लगता है किया जा सकता है, प्रबल संभावना है और स्टूडेंट्स को इसके लिए मेंटली प्रिपेयर होना चाहिए। इसका कारण है, ये तो श्योर है कि इस बार ग्रुप डी में आईटीआई लगेगा तो लगेगा, क्योंकि जो आईटीआई में छूट दिया गया था ये विशेष प्रावधान के तहत दिया गया था। विशेष प्रावधान क्या है, वो स्टूडेंट का दबाव है, उसको अब टेक्निकल में तो वो दबाव लिख नहीं सकते हैं, तो विशेष प्रावधान लिखते हैं वो, क्योंकि अठारह में आईटीआई लगा था, स्टूडेंट ने विरोध किया था, आईटीआई को हटा लिया गया था, उन्नीस में वैकेंसी आई थी, बैक टू बैक आई थी, तो अठारह में चूंकि आपने लगाया नहीं है तो आप नहीं चाहेंगे कि उन्नीस में भी स्टूडेंट विरोध करे तब आपको पीछे होना पड़े, इसलिए आपने लगाया ही नहीं। और उन्नीस के बाद रेलवे ने जो सबसे अच्छा काम किया, जो कि हम लोगों की रेगुलर डिमांड भी रहती है कि आप कोई भी चीज़ लागू करने वाले हैं तो उसको पहले से बता कर रखिए स्टूडेंट्स को, ताकि स्टूडेंट में प्रॉब्लम नहीं हो। तो यही एक काम ऐसा था जो रेलवे ने पहले से करके रखा था। उन्नीस से लेकर के अभी तक पाँच साल में मुझे लगता है रेलवे ने कम से कम अखबार के माध्यम से, वेबसाइट के माध्यम से पचास नोटिस निकाल दिए होंगे कि हम विशेष प्रावधान के तहत अठारह और उन्नीस में आईटीआई से छूट दिए थे और भविष्य की जो भी वैकेंसी आएगी, एक तो वो बताते नहीं है कब आएगी, मतलब वो तो डायरेक्टली लिख नहीं सकते कि चौबीस में आएगी, तो वो लिख दिए थे कि भविष्य में जो भी वैकेंसी आएगी उसमें आईटीआई लागू होगा। तो चूंकि आईटीआई लागू होने वाला है तो मुझे लगता है कि मे बी शायद सीबीटी टू लागू हो सकती है, कंफर्म नहीं कहा जा सकता है, लेकिन संभावना प्रबल है।
रणनीति रणनीति में बदलाव, रणनीति में बदलाव करना पड़ेगा तैयारी की फिर तो।
हाँ ऑब्वियस, क्योंकि आ, इसका लॉजिक भी रेलवे ने दिया था कि क्यों वो सीबीटी टू लागू करना चाह रही है। एक्चुअली होता क्या है कि आ, अभी बेरोजगारी की जो आलम है, बेरोजगारी की जो समस्या है, इससे सभी कोई अवगत है।
हम्म।
आपने वो खबर भी पढ़ी होगी कि एक एमटेक का स्टूडेंट था, BTech plus MTech IIT Bombay से डुअल डिग्री किया हुआ था, उसने ग्रुप डी को ज्वाइन किया था।
आईआईटी बॉम्बे।
तो होता क्या है कि बीटेक और एमटेक वाले ग्रुप डी को ज्वाइन तो कर लेते हैं, लेकिन जब उनको काम करने के लिए ग्राउंड पे कहा जाता है तो उनसे वो काम हो नहीं पाता, और काम आप उन्हीं से करवा सकते हैं जो कर पाने में सक्षम हो।
हो नहीं पाता।
अब मैं आपको कह दूंगा बिल्डिंग को आपको उठाना है सर पे, तो कहने का भी कोई मतलब नहीं है, ये प्रैक्टिकली भी पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए Railway ने देखा कि जो ग्रुप डी का जो काम है, एक बार हम आईटीआई वाला टैग लगा देते हैं तो चूंकि अब जो बीटेक किया हुआ है, जो डिप्लोमा किया वो आईटीआई करने नहीं जाएगा, और करने जाएगा तो फिर वो मेंटली प्रिपेयर रहेगा, मुझसे इस लेवल का काम करना है। तो ये Railway का लॉजिक था कि आईटीआई मैं लागू करूँगा तो मेरा जो काम है वो स्मूथली हो पाएगा। चूँकि ग्रुप डी के जो काम होता है वो भले सबसे लेस इंपॉर्टेंट दूर से लगता है, लेकिन वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वही होता है, क्योंकि ट्रैक मेंटेनेंस की जो पूरी जिम्मेदारी होती है वो ग्रुप डी के जो ट्रैक मेंटेनर होते हैं उनके ऊपर होती है। अब वो ट्रैक सेफ रहेगा तभी सब कुछ सेफ रहेगा।
जी, एक आखिरी सवाल सर आपसे कि कंपटीशन जो है वो टफ है, हम शुरू से चर्चा कर रहे हैं। इस कंपटीशन में आपने एक जगह एक्यूरेसी का भी इस्तेमाल किया कि एक्यूरेसी बहुत ज़रूरी है, तो प्रीवियस ईयर पेपर और मॉक टेस्ट, क्योंकि खुद जब मैं testbook से जुड़ा हूँ तो testbook में लाखों बच्चे जो है प्रीवियस ईयर पेपर मॉक टेस्ट देते हैं और आपके साथ भी जो बच्चे जुड़े हुए हैं वो भी देते होंगे, कितना इंपॉर्टेंट अभी तक रहा है और क्या अब इसका इंपॉर्टेंस और बढ़ने वाला है मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर्स का?
अब मैं स्टूडेंट्स को प्रीवियस ईयर का इंपॉर्टेंस ऐसा ही समझा देता हूँ कि आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि जैसे कि आप अभी जीवन के जिस भी पड़ाव पर होंगे, जीवन के जिस भी क्षेत्र में होंगे या जो भी कुछ आप कर रहे होंगे, तो आप देखिएगा कि आप पीछे की चीज़ों को ना रिवाइंड करते हैं कि मैंने अभी तक क्या-क्या किया है, क्या-क्या गलतियाँ मुझे नहीं करनी चाहिए थी, क्या-क्या मैंने अच्छा किया है। तो उससे आपको एक बूस्टअप मिलता है कि भैया मैंने यार ट्वेल्थ क्लास का जब एग्ज़ाम हो रहा था तब तो मैं बहुत परेशान था, लेकिन मैंने मेहनत किया, मैंने आ, कोशिश किया और मेरी ठीक ठाक परसेंटेज भी आ गई। तो जो प्रीवियस ईयर होता है ना, जैसे कि हम लोग को इतिहास पढ़ाया इसलिए जाता है ताकि हम लोग अपने वर्तमान को अच्छा कर सके, तो प्रीवियस ईयर आपको एक रोड मैप देता है। और जब आप कॉन्सेप्ट को करने के बाद प्रीवियस ईयर को कर लेते हैं तब आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है कि यार मैंने वो क्वेश्चन किया है जिस क्वेश्चन को पूछा गया है और उसी एग्जाम में पूछा गया जिस एग्जाम की मैं तैयारी कर रहा हूँ। और आत्मविश्वास एक ऐसी चीज़ है जो आपका 50% काम ऐसे ही कर देता है। इसको एक एग्जाम्पल के तौर पर ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे मान लीजिए आपकी तबीयत ख़राब है, ठीक है, और आपको सभी लोगों ने यहाँ चुपचाप ऐसा ही छोड़ दिया, तो आपका डिप्रेशन से तबीयत और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। मैंने क्या किया, कुछ नहीं किया, बस आपको डॉक्टर के पास ले गया, डॉक्टर साहब के पास जा करके आपको दिखवा दिया, अभी दवाई भी नहीं दी है। दवाई लेने से पहले आपका 50% तबीयत ठीक हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपको एक विश्वास होता है कि हम डॉक्टर साहब के पास चले गए, अब हम ठीक हो जाएंगे। तो वो विश्वास बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है जीवन में, और वो विश्वास आपको प्रीवियस ईयर ही दिलवा सकता है और कोई नहीं दिलवा सकता है। अब आपको प्रीवियस ईयर testbook से क्यों लगाना चाहिए, आपको जहाँ से लगाना लगे, testbook से लगाने का बेनिफिट ये हो जाता है कि यहाँ पे आपको एक तो ऑल इंडिया लेवल के स्टूडेंट मिल जाते हैं, साथ में आपको एनालिसिस मिल जाता है, और उसके बाद उससे एनालिसिस का जो सॉल्यूशन मिलता है उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट मिल जाते हैं। क्योंकि देखिएगा कि जो भी आपके क्वेश्चंस बनते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा नहीं घुमाया जाता है, कोई पर्टिकुलर टॉपिक होता है उसी के इर्द गिर्द चीज़ें घूम रही होती है। जो testbook में सॉल्यूशन दिया जाता है उसके इर्द गिर्द कहाँ तक एग्जामिनेशन एग्जामिनर जा सकता है उसको कवर कर लिया जाता है। तो मुझे लगता है कि testbook जैसे प्लेटफॉर्म से स्टूडेंट्स को ये बेनिफिट मिलती है।
बिल्कुल। तो सर ख़त्म करने से पहले आप स्टूडेंट को कुछ बोलना चाहेंगे, खास करके वो स्टूडेंट जो थोड़े से निराश हो गए थे क्योंकि बॉर्डर लाइन पर वैकेंसी कम आई है, और दूसरे वो स्टूडेंट जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं।
देखिए, जो पहली बार है, जो फ्रेश स्टूडेंट है, तो उनको बस इतना ही कहूँगा, नई जोश नई उमंग के साथ, कुछ कर गुजरने की चाहत के साथ, आपकी एनर्जी लेवल अलग है, फ्रेश तरीके से लगिए। और जो स्टूडेंट किसी कारण से एलिजिबल नहीं हो पाए हैं तो एक बात आप विश्वास मानिएगा, और ये स्टोरी मैं अब बहुत से स्टूडेंट को सुनाता हूँ। अब्दुल कलाम आ, सर का भी शायद नेवी वगैरह में कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ था, इनफैक्ट वो सुसाइड करने के लिए चले गए थे, तो वहाँ पे किन्हीं ने उनको रोका था और कहा था कि आपका सिलेक्शन यदि अगर नहीं यहाँ नहीं हुआ है तो जीवन में कुछ अच्छा करने के लिए हुआ है। तो जीवन का केवल यही एक पड़ाव नहीं है, तैयारी करने के बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो जीवन में ज़रूर कुछ ना कुछ अच्छा होगा। आप इसको विश्वास मानिए और जीवन के अदर सेक्टर में भी आप अच्छा कर सकते हैं। कहते हैं कि क्यों डरूं कि जीवन में क्या होगा, कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा।
बिल्कुल सर।
तो आप जो भी तैयारियां करेंगे, ऐसा नहीं है कि तैयारियों को एक सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है ना, ये आपको मेहनत करना सिखा देते हैं, और मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। आप किसी भी क्षेत्र में जाएंगे आपको मेहनत करना पड़ेगा। आज मैं एक यूट्यूब चैनल चलाता हूँ, मुझे भी मेहनत करना पड़ता है। आप बच्चों को पढ़ाते हैं, आपको भी मेहनत कर, मेहनत यहाँ हर कोई कर रहा है। ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, जिस वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए भी मेहनत करना पड़ रहा है। तो एक बार आप मेहनत करना सीख जाते हैं तो जीवन के आप किसी भी पड़ाव में आप सक्सेसफुल हो जाते हैं।
जी, तो thank you so much Sanoj sir, आपने समय निकाला और हमारे इस Railway Carnival में आप आए, बच्चों का मार्गदर्शन किया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you so much and once again thank you so much Testbook team.
तो ये थे सनोज सर, जिन्होंने हमारा Railway Carnival में अपनी उपस्थिति देकर मार्गदर्शन किया, आप सभी का मार्गदर्शन किया, और आप सभी को भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए इस सेशन में, और इसी तरह हमारे साथ बने रहिए।